दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं docking station के बारे में। आप लोगों के कई सारे मैंने कमेंट देखा है काफी दिनों से कि हमें laptop के माध्यम से हमें कई सारे डिस्प्ले को कनेक्ट कराना है, तो कैसे कनेक्ट कराएं। तो अगर ऐसा सिचुएशन बन रहा है तो आपको docking station लेना होगा जिसके माध्यम से ही जो है आप कई सारे डिस्प्ले को कनेक्ट करा पाएंगे। तो वो कौन-कौन से हो सकते हैं, समझने के लिए वीडियो के साथ अंत तक बने रहें। बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी होने वाली है। वीडियो पसंद आती है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दिया करें, शेयर कर दिया करें और प्लीज कमेंट जरूर किया करें कि नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए, क्योंकि ये सारी की सारी वीडियोस आप लोगों के कमेंट के आधार पर ही आती हैं। आइए दोस्तों, हम लोग बात करते हैं। तो सबसे पहली बात आपको यह जानना होगा कि आपका जो भी laptop है क्या वो डिस्प्ले को आउट कर रहा है, जिसके अंदर HDMI नहीं है, VGA नहीं है, कोई डिस्प्ले पोर्ट नहीं है, या फिर एक ही HDMI है और आप जो है कनेक्ट करना चाहते हैं उससे डिस्प्ले को दो या फिर तीन या फिर चार डिस्प्ले कनेक्ट करना चाहते हैं, तो उस कंडीशन में अगर आपको docking station लेना है तो सबसे पहले ये आपको देखना होगा कि उसके अंदर जो टाइप सी पोर्ट है क्या वो डिस्प्ले को आउट कर रहा है या फिर वो थंडरबोल्ट है। अगर थंडरबोल्ट हुआ तो 100% डिस्प्ले को आउट करेगा, कुछ भी सोचने की जरूरत नहीं है। थंडरबोल्ट का जो सिंबल होता है वो हम आपको दिखा दे रहे हैं स्क्रीन पर। इस तरीके का अगर डिस्प्ले बना हुआ है तो आप मान करके चलिए कि वो डिस्प्ले को आउट करेगा। वहां से जो है आप बिल्कुल आराम से कोई भी docking station आप यूज करके लगा करके और वहां से मल्टीपल डिस्प्ले को आप कनेक्ट करा पाएंगे। या फिर थंडरबोल्ट नहीं है तो डिस्प्ले आउट होना चाहिए, जिसमें से डिस्प्ले आउट होता है वहां पर डी का निशान बना होता है। अगर डी का निशान बना हुआ है, डी का सिंबल बना हुआ है, तो यानी कि वो डिस्प्ले भी आउट करता है। तो उस कंडीशन में भी आप docking station यूज कर सकते हैं और डिस्प्ले आउट ले सकते हैं। लेकिन सिर्फ अगर यूएसबी का सिंबल बना हुआ है तो उससे आप डिस्प्ले आउट नहीं ले पाएंगे। उसके अंदर जो HDMI या फिर जो भी सुविधा है उसी से आप डिस्प्ले को कनेक्ट कर पाएंगे। तो ये आपको ध्यान देना होगा। अगर डी लिखा हुआ है आपके पोर्ट पर या फिर थंडरबोल्ट है तो आप ये सारे में से कोई सा भी आप यूज कर सकते हैं जिस पर हम लोग बात करने वाले हैं। सबसे पहले बजट कम है और दो डिस्प्ले अगर आपको कनेक्ट करना है तो उस कंडीशन में LAPCARE, जो कि एक बहुत ही फेमस कंपनी है, बजट के एसेसरीज बनाती है, उस कंडीशन में आप इसका ले सकते हैं फोर इन वन, जिसके अंदर जो है दो डिस्प्ले को आउट करेगा, एक VGA और एक HDMI 4K को आउट करेगा। और इनपुट जो है आपको वही टाइप सी से इनपुट देना होगा और एक टाइप सी आउट भी करेगा और एक टाइप ए आउट करेगा। फोर इन वन है। इसके प्राइस की बात करें तो मात्र सोलह सौ अस्सी रुपए का ये आपको पड़ जाएगा। आप बजट कम है और मात्र दो ही अगर आपको कनेक्ट कराना है तो इसको बिल्कुल भी बाय कर सकते हैं। नेक्स्ट की अगर हम बात करें और भी थोड़ी सी फैसिलिटीज अगर आपको चाहिए तो आ जाते हैं HP के अंदर। HP के अंदर जो है सस्ते में ये मॉडल बहुत अच्छा हो सकता है। ये जो है HP travel USB type C multiport USB hub docking station है ये, और इसके अंदर भी जो है आपको मात्र दो ही डिस्प्ले कनेक्ट करने के लिए मिलता है, क्योंकि जिसके अंदर एक जो है VGA आउट है, जिसके अंदर VGA से आप कनेक्ट कर सकते हैं, दूसरा HDMI आउट है, उसके अंदर जो है HDMI के माध्यम से जो है डिस्प्ले को कनेक्ट कर सकते हैं। बाकी इसके अंदर जो है RJ45 को कनेक्ट कर सकते हैं, यूएसबी टाइप ए है, यूएसबी टाइप सी है, इस तरीके से बहुत सारे मल्टीपोर्ट को जो है आप कनेक्ट कर सकते हैं और एसडी कार्ड रीडर भी साथ में है, तो वो सब सारी चीजें इसके अंदर आपको मिल जाती है। एचपी का भरोसा भी मिल रहा है। और प्राइस की बात करें तो मात्र तीन हजार तीन सौ आठ रुपये प्राइस है। इस बजट रेंज के अंदर आने वाला एक कहीं ना कहीं बहुत अच्छा जो है docking station आपके लिए हो सकता है। इससे और ऊपर अगर आप चल रहे हैं तो उस कंडीशन में आ जाएगा Belkin का, जो कि एक मिनी पीसी वगैरह भी बनाती है, बहुत ही मानी जानी कंपनी है, बहुत ही अच्छे एसेसरीज भी बनाती है। और ये जो मॉडल है ये इलेवन इन वन है, बहुत सारे पोर्ट इसके अंदर देखने को मिल जा रहे हैं आपको। वीजीए मिल रहा है, डिस्प्ले पोर्ट मिल रहा है, एचडीएमआई मिल रहा है, तीन डिस्प्ले इससे कनेक्ट कर पाएंगे। साथ में बहुत सारी facilities, USB, card reader, RJ forty five तमाम जो है आपको मिल रहा है। और इसकी बनावट ऐसी है, अगर आपके पास मैकबुक है या फिर कोई सा भी अगर स्मॉल टाइप का अगर कोई भी Laptop है तो आप इसके ऊपर रख करके बैक साइड से सारी कनेक्टिविटी लेकर के आप इससे आप कनेक्ट कर सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत भी लगेगा, एज ए डेस्कटॉप की तरह आप इसको यूज कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा है। इसके प्राइस की बात करें तो ये नौ हजार रुपए का पड़ेगा, लेकिन इसके अंदर फैसिलिटीज आपको बहुत ज्यादा मिल रही है। एज ए डेस्कटॉप की तरह आप इसको एंजॉय कर सकते हैं और यूज कर सकते हैं। लेकिन इसके अंदर और भी सारे वेरिएंट है जो आपको मिल जाएगा। इस ये जो प्राइस है नौ हजार का, ये इलेवन इन वन है। फोर इन वन भी इनका मॉडल है जिसको आप देख पाएंगे, जो मैं लिंक दे रहा हूं, स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो वो सारे मॉडल मिल जाएंगे। फोर इन वन है, four in one high speed है, सिक्स इन वन है। उसको आप रीड करें, देखें कि क्या-क्या फैसिलिटीज है जो आपके काम का हो, उसको आप बाय कर सकते हैं। इस तरीके से कहीं ना कहीं Belkin जैसा ब्रांड भी है और अच्छा सस्ते में बहुत अच्छे एक से एक जो है आपको docking station इसके अंदर देखने को मिल जाएगा। बाकी नेक्स्ट की अगर हम बात करें तो आ जाते हैं डेल के अंदर। डेल में बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस के लिए अगर आपको चाहिए फोर के डिस्प्ले वगैरह अगर आपको लगाना है और हाई परफॉर्मेंस चाहिए तो आपको थोड़ा ज्यादा पैसा खर्च करना होगा। ये बारह हजार रुपए में ये जो मॉडल है डेल का डी इकतीस सौ मॉडल, बड़ा ही फेमस मॉडल है। तीन डिस्प्ले से आप कनेक्ट कर पाएंगे, जो कि बहुत ही फेमस मॉडल है। खास करके जो लोग डेस्कटॉप पर प्रोफेशनल काम करते हैं वो ये मॉडल को यूज करते हैं। इसके अंदर दो एचडीएमआई और एक जो है डीपी पोर्ट देखने को मिल रहा है, जिसके माध्यम से तीन डिस्प्ले आप जो है कनेक्ट कर पाएंगे। आरजे फोर्टी फाइव है, यूएसबी टू पॉइंट जीरो ही आउट है, थोड़ा सा ओल्ड है, लेकिन फैसिलिटीज इसके अंदर आपको ज्यादा देखने को मिलती है। अगर और अच्छा चाहिए, थंडरबोल्ट से थंडरबोल्ट आउट चाहिए अगर आपको कि थंडरबोल्ट आउट भी मिल जाए और थंडरबोल्ट से के माध्यम से अगर आप जोड़ना चाहते हैं तो डेल का ये वाला मॉडल ले सकते हैं, W D one nine T B वाला। ये थंडरबोल्ट मॉडल होता है, थंडरबोल्ट docking station के नाम से ये आता है, जो कि बहुत अच्छा परफॉर्मेंस ये आपको देगा। एक सौ अस्सी वाट का जो है इसके साथ में एडॉप्टर आता है। आप आउटपुट भी इससे बहुत ही हैवी एक सौ तीस वाट तक की आउटपुट जो है डिलीवरी ले सकते हैं। ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन ये कॉस्टली पड़ता है। पंद्रह हजार आठ सौ अस्सी।
रुपए आज का प्राइस है। बाकी इसके अंदर बहुत सारी फैसिलिटीज आपको देखने को मिल जाएंगी। इसके अंदर दो डीपी पोर्ट देखने को मिलेगा, एक एचडीएमआई मिलेगा और टाइप सी से जो है डिस्प्ले आउट भी होगा। इस तरीके से चार डिस्प्ले चाहें तो आप इससे कनेक्ट कर पाएंगे और थंडरबोल्ट आउट भी हो रहा है, वहां से docking station एक और लगा करके और भी डिस्प्ले को कनेक्ट कर पाएंगे। तो इस तरीके से बहुत अगर अच्छा चाहिए, हैवी चाहिए तो आप इस मॉडल को बाय कर सकते हैं। हर वक्त अगर मल्टीपल स्क्रीन पे काम करना ही है आपको तो थोड़ा सा ज्यादा पैसा इन्वेस्ट करना होगा और यहां पर बहुत ही अच्छा जो है फोर के में अगर आपको काम करना है तो उस कंडीशन के लिए आपको ये सब मॉडल बाय करना होगा। तो इस तरीके से दोस्तों अगर Laptop के माध्यम से आप कई सारे डिस्प्ले को कनेक्ट करना चाहते हैं तो इस तरीके से docking station अपने जरूरत के हिसाब से आप बाय कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं। इसी प्रकार की बहुत सारी वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल के साथ बने रहें, क्योंकि मैं इस टाइप की तमाम वीडियोस को लेकर के आता रहता हूं जो आपके लिए काफी हेल्पफुल साबित हो सकती है। तो दोस्तों मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।